नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे बिना प्याज लहसुन के मटर और मखाने की सब्जी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम मखाने रोस्ट करेंगे। इसके लिए पैन को गरम करने के बाद उसमें एक टेबलस्पून घी डालेंगे। घी के मेल्ट होते ही इसमें मखाने डालेंगे। ये लगभग एक कप मखाने हैं। मखानों को रोस्ट करने से इनका टेस्ट बढ़ जाता है और मॉइस्चर निकल जाता है। चार से पाँच मिनट तक इसे लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे और ये देखिए ये क्रिस्पी हो गया है। बस इसे क्रिस्पी होने तक भुनना है। अब इसे बाहर निकाल लेंगे। अब सेम बर्तन को गैस पे चढ़ाएंगे और उसमें एक टेबल स्पून refined oil डालेंगे। एक बड़े टमाटर को रफली काट के डालेंगे। हरी मिर्च डालेंगे, तो मैंने यहाँ दो छोटी हरी मिर्च डाली है और तीन टेबल स्पून कच्ची मूंगफली डालेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह काजू भी डाल सकते हैं। इसमें अदरक भी डाल सकते हैं। इस टाइम पे मेरे पास है नहीं, इसलिए मैंने नहीं डाला है। पैन को तीन चार मिनट के लिए कवर कर देंगे और चार मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे। टमाटर पक चुके हैं तो गैस ऑफ कर देंगे और इन्हें ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इन्हें पीस लेंगे। आप चाहें तो इसमें एक दो टेबल स्पून पानी डाल सकते हैं। मैं इसे ऐसे ही पीस रही हूँ। टमाटर, मूंगफली और हरी मिर्च को पीस लिया है। पेस्ट तैयार है तो चलिए सब्जी बनाते हैं। पैन को गैस पे रखने के बाद उसमें दो टेबल स्पून refined oil डालेंगे, आधा टीस्पून जीरा डालेंगे, एक तेज पत्ता डालेंगे और अब इसमें सीधे मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च और आधा टीस्पून जीरा पाउडर डाला है। तो ये वही रोज़मर्रा के चार मसाले हैं, इन्हें डाल लें और डालने के बाद चला लें। अब इसमें टमाटर मूंगफली वाला पेस्ट डालेंगे। सारे पेस्ट को बढ़िया तरीके से निकाल लेंगे और इसमें ये जो थोड़ा सा बच गया है इसमें पानी डालकर बाद में निकालेंगे। अब मसालों को पेस्ट के साथ अच्छे से भूनेंगे। मसाले काफ़ी ड्राई हैं इसलिए इसमें दो टेबल स्पून पानी डालेंगे जिससे ये जले ना। और अब इसमें इसी टाइम पे हम मटर ऐड करेंगे। ये आधा कप फ्रेश मटर है, इसे डाल देंगे। आप फ्रोजन मटर भी ले सकते हैं। फ्रेश मटर को पकने में टाइम लगता है इसलिए इसे इसी टाइम पे ऐड करेंगे। और अब थोड़ा सा नमक डालेंगे। और अब मटर को पकाने के लिए पैन को तीन चार मिनट के लिए कवर कर देंगे। चार मिनट के बाद ढक्कन हटा देंगे और मसालों को चलाएंगे। बीच में मैंने इसे दो बार चलाया भी था। तो मटर पकी है कि नहीं इसे चेक कर लेते हैं। और ये देखिए मटर पक चुकी है। तो अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। अब मैंने इसमें दो टेबल स्पून घर की मलाई डाली है। मलाई को अच्छे से फेंट कर डालें। आप चाहें तो मार्केट में मिलने वाली फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं या दही भी डाल सकते हैं। अब इसमें एक टेबलस्पून कसूरी मेथी क्रश करके डालेंगे। कसूरी मेथी डालने के बाद मैं इस सब्जी में दो टीस्पून शक्कर ऐड कर रही हूँ, क्योंकि इसका टेस्ट हल्का मीठा अच्छा लगता है। अब सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिलाएंगे और इसमें पानी ऐड करेंगे। ये एक कप पानी है जिसे मैंने ग्राइंडर जार में डालकर निकाल लिया है। अब पानी को बॉयल होने देंगे। मैं ग्रेवी को पतला रख रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें एक कप पानी डाला है। अगर आप थिक ग्रेवी चाहते हैं तो केवल आधा कप पानी डालें। अब पैन को दो तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे। तीन मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे। ग्रेवी तैयार है। तो अब इसमें मखाने डालेंगे। मखाने डालने के बाद दो मिनट तक इसे केवल पकाएंगे। मैंने इस सब्जी को बिना प्याज लहसुन के बनाया है। आप चाहें तो इसमें प्याज और लहसुन डाल सकते हैं, मावा डाल सकते हैं, काजू का पेस्ट या खरबूजे के बीज को पीस के डाल सकते हैं। ग्रेवी के टेक्सचर को मेंटेन करने के लिए मैंने केवल टमाटर, मूंगफली और मलाई का यूज़ किया है। अब इसमें हरी धनिया डालकर गैस ऑफ कर देंगे और सब्जी को सर्व कर लेंगे। तो ताज़े मटर के सीज़न में एक बार तो ये सब्जी बनानी बनती है और ये बिना प्याज लहसुन के मटर और मखाने की सब्जी तैयार है। इसकी खूबसूरती बढ़ाने के लिए मैंने इसे काजू से गार्निश किया है। दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे आपको मेरी नई रेसिपी के नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद।